अस्सलाम वालेकुम, welcome to Kharedari। मेरा नाम तैयब है। दोस्तों आज की वीडियो हमारी टेक न्यूज़ की है। अभी सीरीज़ का नाम कुछ एग्जैक्ट फाइनल नहीं हुआ, मैंने सोचा था आज की ताज़ा खबर, लेकिन आप लोगों की तरफ से वीडियो पे इतने ज़बरदस्त कमेंट्स आ रहे हैं, इतने ज़बरदस्त ज़बरदस्त नाम आ रहे हैं कि मेरे लिए सेलेक्ट करना मुश्किल होता जा रहा है। तो दोस्तों इस सीरीज़ की आज हमारी दूसरी वीडियो है। अभी आपका भाई थोड़ा सा नया है ना टेक न्यूज़ में, तो भाई मुझे आप लोगों का फीडबैक चाहिए कि आपको कैसी न्यूज़ चाहिए और क्या गलतियाँ हैं मेरे कॉन्टेंट में, कैसे मैं इंप्रूव कर सकता हूँ। ये सारे फीडबैक्स आपने मुझे साथ साथ लाजमी देते रहना है ताकि मैं आप लोगों के लिए मजीद अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कर सकूं। अब दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे टेक न्यूज़ को, देखेंगे क्या क्या चीज़ें नई आ रही हैं, कौन सी डिवाइसेस नई आ रही हैं, दुनिया भर में क्या चल रहा है और पाकिस्तान में कौन सी डिवाइसेस नई आने वाली हैं। दोस्तों मेरी प्रायोरिटी यही है कि मैं ऐसी डिवाइसेस को ही कवर करूं जिनके पाकिस्तान में आने के चांसेस हैं। ऐसी डिवाइसेस को कवर ना करूं जो कि इंटरनेशनली लॉन्च होंगी और वहां ही रह जाएंगी, तो ऐसी डिवाइसेस को हम इस वीडियो में कवर नहीं करेंगे। तो इससे पहले कि हम वीडियो को स्टार्ट करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों Instagram पे जाके जरूर फॉलो कर लें, वहां पे बहुत ज्यादा एक्टिव हूं और आप लोगों के सवालों के फौरन से जवाब देता हूं, तो आप लोगों को ज्यादा बोर नहीं करता और हम चलते हैं आज की इंटरेस्टिंग टेक न्यूज की तरफ। तो दोस्तों आज की सबसे पहली टेक न्यूज हम लेते हैं Samsung की तरफ से। दोस्तों Samsung अपने दो मॉडल्स नए लॉन्च करने जा रहा है पाकिस्तानी मार्केट में। पहला मॉडल है Samsung Galaxy A52s और दूसरा मॉडल है Samsung Galaxy a03s। अब दोस्तों a52s की अगर मैं स्पेक्स की आपको बात करूं तो दोस्तों ये फोन 5G supported होगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आपको Qualcomm Snapdragon 778 का चिपसेट देखने को मिलेगा, 6 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे बेस्ड है। अब दोस्तों यहाँ पे जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज मुझे लगी वो ये है कि यहाँ पे आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, ये काफी जबरदस्त अपग्रेड होने वाली है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट डेफिनेटली आपका गेमिंग एक्सपीरियंस बूस्ट करेगा और यहाँ पे आपको Qualcomm Snapdragon 778 की जो सपोर्ट देखने को मिलेगी वो भी काफी जबरदस्त चीज है। लेकिन दोस्तों इस डिवाइस को जबरदस्त बनाएगी इसकी प्राइस। अब यहाँ पे जो मेरे सुनने में आ रहा है इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस है सत्तर हजार रुपए। अगर सत्तर हजार रुपए में ये फोन आ जाता है तो डेफिनेटली काफी कंफ्यूजिंग सिचुएशन हो जाएगी। तो मैं Samsung को यही रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई प्राइस जरा ध्यान से रखना ताकि आपके यूजर्स इसको अच्छी तरह एंजॉय कर सकें। अब यहाँ पे Samsung A03s जो आ रहा है, अब दोस्तों ये तो मुझे काफी अंडर पावर लग रहा है क्योंकि यहाँ पे Helio P35 लगाया गया और अब ये Helio P35 का दौर नहीं है। तो जैसे ही ये दोनों फोन्स आएंगे इनको हम अपने चैनल पे कवर करेंगे, इनकी अनबॉक्सिंग भी करेंगे और इसके बारे में आपको कंप्लीट रिव्यू भी प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों आज की हमारी तीसरी टेक न्यूज़ है ZTE की तरफ से। अब ZTE के बारे में अगर मैं आपको बताता चलूं तो एक चाइनीज कंपनी है और काफ़ी कमाल डिवाइसेस बनाती है। लेकिन दोस्तों खुशी की खबर यह है कि अब ZTE Pakistan में ऑफिशियली आ रही है और यूनाइटेड मोबाइल के साथ इनका ऑफिशियल एग्रीमेंट हो चुका है और बहुत जल्दी आपको ZTE की मिड रेंज की डिवाइसेस पाकिस्तानी मार्केट में देखने को मिलेंगी। दोस्तों यहाँ पे ZTE का प्लान है कि तीस से पैंतीस हज़ार के बीच में पाकिस्तानी मार्केट में पहले डिवाइसेस को लॉन्च करे। तो ये एक काफ़ी अच्छी खबर है टेक लवर्स के लिए कि पाकिस्तानी मार्केट में आपको एक और ब्रांड देखने को मिलेगी। कंपटीशन थोड़ा सा टफ होगा, ब्रांड्स को मजबूर होना पड़ेगा कि प्राइसेस को अच्छा करें। अब इस वक्त पाकिस्तानी मार्केट में ये पोजीशन है कि हर ब्रांड का दिल करता है तो मुंह उठा के प्राइसेस बढ़ा देता है। अभी रिसेंटली मुझे पता लगा कि Vivo ने भी कुछ मॉडल्स की प्राइस बढ़ाने का सोचा हुआ है। तो एक और ब्रांड आने से आपका एटलीस्ट कुछ कंपटीशन बढ़ेगा और अच्छी टेक्नोलॉजी Pakistan में आने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। दोस्तों आज की हमारी अगली टेक न्यूज़ आ रही है दोबारा से Samsung की तरफ से। अब दोस्तों Samsung Galaxy S20 FE fan edition आप लोगों को याद होगा, जब स्टार्ट में ये लॉन्च किया गया था तो इस फोन ने इतनी ज़्यादा हाइप नहीं पकड़ी थी और लोगों ने इतना ज़्यादा इसको पसंद नहीं किया था, लेकिन जैसे ही कंपनी ने इसको डिसकंटिन्यू किया तो लोगों को एकदम ये बहुत ज़्यादा पसंद आने लग गया और बहुत ज़्यादा शॉर्ट हो गया। इवन दो कंपनी ने इसकी इनवॉइस प्राइस एक लाख बीस हज़ार रुपया निकाली थी और डिस्काउंट करके ये एक लाख चार पाँच हज़ार के आसपास बिकता था, लेकिन दोस्तों जब ये शॉर्ट हो गया तो एक लाख बाईस तेईस हज़ार का भी बिका, मुझे अच्छी तरह याद है। लेकिन दोस्तों अब अच्छी खबर यह है कि Samsung Galaxy S21 FE company ने लॉन्च करने का सोच लिया है। अब दोस्तों यहाँ पे कुछ लीक्स और रूमर्स के मुताबिक यहाँ पे आठ जीबी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जीबी बिल्ट इन स्टोरेज होगी, सुपर एमोलेड डिस्प्ले होगा जिसमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा। दोस्तों मैं ये नोटिस कर रहा हूँ कि Samsung सुपर एमोलेड के साथ 120 हर्ट्ज का जो रिफ्रेश रेट दे रहा है ये डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा गेम चेंजिंग होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे भी डिपेंड करेगा इसकी प्राइसिंग पे। आजकल कंपनियों का दिमाग भाई आसमानों पे है और प्राइसेस सोचे समझे बगैर निकाल देते हैं, जितना दिल करता है मुंह उठा के बता देते हैं। दोस्तों इस वक्त वही डिवाइस चलेगी जो अच्छी स्पेक्स के साथ अच्छी प्राइस में लॉन्च की जाएगी। दोस्तों आज की हमारी अगली टेक न्यूज़ भी भाई Samsung की तरफ से आ रही है, काफी ज्यादा छा गया है Samsung। दोस्तों आप लोगों को याद होगा कि Samsung ने 108 मेगापिक्सल्स का कैमरा निकाला था और उस वक्त Samsung दुनिया में सबसे पहली कंपनी थी जिसने 108 मेगापिक्सल्स का कैमरा इंट्रोड्यूस करवाया था। लेकिन दोस्तों अब Samsung कुछ नेक्स्ट लेवल करने जा रहा है। दोस्तों Samsung काम कर रहा है 576 मेगापिक्सल्स वाले कैमरा पे। जी हाँ दोस्तों, 576 मेगापिक्सल कैमरा। अब मैं आपको बताता चलूँ कि जो ह्यूमन आई होती है ये 500 मेगापिक्सल की होती है, लेकिन दोस्तों Samsung 576 पे जा रहा है, यानी कि ह्यूमन आई से अच्छा फोकस कर पाएगी चीज़ों पे, अच्छा कैप्चर कर पाएगी। तो लिटरली ये एक बहुत बड़ी इनोवेशन होने वाली है। लेकिन दोस्तों ये प्लान बहुत जल्दी एग्जीक्यूट नहीं होने वाला। Samsung का कहना है कि इस प्लान को और इस कैमरे को बनते बनते 2024 से 2025 तक का टाइम लग सकता है। दोस्तों आज की अगली टेक न्यूज़ हमारी आ रही है realme की तरफ से। अब दोस्तों काफ़ी सारे लोगों का सवाल है कि भाई realme 9 सीरीज़ कब लॉन्च होगी। दोस्तों realme 9 सीरीज़ इस साल लॉन्च नहीं होने वाली। अब यहाँ पे कुछ लोगों का सवाल था कि realme 8i कब आ रहा है। दोस्तों इंडिया में तो लॉन्च हो चुका है 8i, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि पाकिस्तानी मार्केट में realme 8i आपको अक्टूबर के महीने में देखने को मिलेगा। सितंबर में मुझे बहुत मुश्किल चांसेस लग रहे हैं, अभी तक दूर दूर तक ऐसी कोई खबरें नहीं है कि 8i आए। अब दोस्तों realme 8 कंपनी ने डिसकंटिन्यू कर दिया बहुत ही शॉर्ट अरसे में, तो उसके बाद एक मार्केट में बहुत बड़ा गैप क्रिएट हो गया realme को लेके, और realme की इस रेंज में कोई भी डिवाइस नहीं है। तो डेफिनेटली realme को चाहिए कि realme 8i जैसी डिवाइसेस को जल्द से जल्द मार्केट में लाए ताकि ये गैप क्लियर हो सके।
दोस्तों आज की हमारी अगली टेक न्यूज़ आ रही है Vivo की तरफ से। अब दोस्तों Vivo ने अपनी flagship series X70 series China में लॉन्च कर दी है। तीन वेरिएंट्स निकाले गए हैं, X70, X70 Pro और X70 Pro Plus। अब दोस्तों पाकिस्तान में एक्सपेक्टेड है कि X70 Pro Plus नहीं आएगा, लेकिन दोस्तों ये बहुत ज़्यादा तकड़ी डिवाइस है। एक्सपेक्टेड यही है कि X70 Pro और X70 Pakistan में लॉन्च किया जाएगा। अब यहाँ पे अगर Pro Plus की बात की जाए तो दोस्तों वहाँ पे जो स्पेक्स है ना लिटरली लेवल की हैं। दोस्तों वहाँ पे आपको बारह जी बी रैम के साथ पाँच सौ बारह G B built in storage देखने को मिलेगी। ये रैम L P D D R five पे बेस्ड है और स्टोरेज यू एफ एस 3.1 पे बेस्ड है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे जो आपको चिपसेट देखने को मिलेगा वो है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का। जी हाँ दोस्तों, एक फ्लैगशिप लेवल का चिपसेट है, 5 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे बेस्ड है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आपको quad camera setup back side पे देखने को मिलेगा और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि चारों के चारों कैमरों में आपको ओ I S भी देखने को मिलेगा। ये तो था दोस्तों प्रो प्लस, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि Vivo चवल मारेगा और पाकिस्तान में ये मॉडल लॉन्च नहीं करेगा। अब Vivo x70 और X70 Pro के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पे आपको डायमेंसिटी 1200 का चिपसेट देखने को मिलेगा। यहाँ पे भी आपको शायद 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाए, लेकिन प्रो प्लस में तो 100% आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइसेस वही होने वाली हैं जो कि X60 की निकाली थी, तकरीबन एक लाख बीस से एक लाख तीस हज़ार के आसपास इसकी प्राइसेस आएंगे। तो भाई मेरी सजेशन और मेरा फीडबैक Vivo को यही है कि भाई X70 Pro Plus को भी पाकिस्तान में लॉन्च किया जाए। तो भाई पाकिस्तान भी अच्छी डिवाइसेस चलाता है और आप लोगों को, पाकिस्तानियों को आदत डालनी चाहिए कि भाई अच्छी डिवाइसेस चलाएं। तो दोस्तों ये थी आज की टेक न्यूज़। अब दोस्तों इस टेक न्यूज़ की सीरीज़ का नाम अभी तक हमने कंफर्म नहीं किया, तो मुझे आप लोगों को मजीद फीडबैक चाहिए कि इस सीरीज़ का हम क्या नाम रखें। मैंने सजेस्ट किया था आज की ताज़ा खबर, लेकिन मेरे कुछ बहुत ज़्यादा प्यारे भाइयों ने मुझे कुछ नए नए नाम सजेस्ट किए और उन सबको पढ़ने के बाद मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया। तो दोस्तों अगर मजीद भी कोई सजेशंस हैं तो मुझे ज़रूर दीजिएगा। और कैसी लगी आपको ये टेक न्यूज़, कैसा लगा ये सारा सीन, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि भाई मैं इस फील्ड में अभी बिल्कुल नया नया हूँ। तो आप लोगों ने मुझे बताना है कि मैंने क्या गलती की, किस चीज़ को मैं इंप्रूव कर सकता हूँ। इससे आप लोगों का भी फायदा होगा और भाई मेरा भी कंटेंट इंप्रूव होगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इसको प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।